Hey everyone, welcome welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं लास्ट 15 डेज़ की आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए एक BSc nursing entrance exam को क्रैक करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, आपका जून स्टार्ट हो चुका है। अब आपके पास 15 to 20 days he hardly बचे हैं अपने BSc nursing entrance exam के लिए। तो मैं आपको यहाँ पे एक रफ प्लान बताने वाली हूँ जिसको आप अपने टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो और इस टाइम टेबल को आपने अगर अच्छे से फॉलो कर लिया, अपना 100% दे दिया, तो आपको एक बहुत अच्छा स्कोर मिलने वाला है अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम में। और ये वीडियो मैं अपनी प्रीवियस वीडियो से ही लिंक्ड है मेरी, जो मैंने आपको पिछले मंथ बताई थी, जिसमें मैंने आपको 40 to 50 days का आपको पूरा एक प्लान बताया था। अगर आपने उसको अच्छे से फॉलो करा है तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे रिवीजन की। तो देखो, रिवीजन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए। कोई भी चीज़ हमें सिर्फ एक बार पढ़ी हुई याद नहीं रहती है, जिस चीज़ को हम बार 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 पढ़ते हैं वो हमारे माइंड में फिट हो जाती है। देखो एग्जाम्पल दूँ, हमने कभी भी नेशनल एंथम ऐसे याद नहीं करा था कि हाँ बिल्कुल रटने बैठ गए थे, या फिर प्लेज हमने कभी याद नहीं करी थी, लेकिन स्कूल में प्लेज रोज़ बोलते थे तो हमको वो याद हो गई थी और वो हमें अभी भी याद है। ठीक है, उसी तरीके से सेम हमारा सिलेबस है, सिर्फ एक बार पढ़ने से नहीं होगा। हाँ, मैं मानती हूँ कि आपने एक मंथ अच्छे से पढ़ लिया है, उस वीडियो को फॉलो करा था, आपका काफ़ी सिलेबस कवर हो चुका है, लेकिन अब टाइम आ गया है कि उसको रिवाइज़ करो, क्योंकि चीज़ें जितनी बार बार रिवाइज़ होती हैं वो उतनी हमें अच्छे से याद हो जाती हैं। आप अपना नाम कभी क्यों नहीं भूलते हो? क्योंकि आप अपना नाम खुद भी लेते रहते हो, आप अपने घर में भी सुनते हो अपना नाम बार बार, तो वो आपको याद हो गया है। सेम चीज़ आपकी यहाँ पे सिलेबस को लेकर भी है, आप अच्छे से रिवाइज़ करना है। देखो, रिवीजन को ज़्यादा टाइम दो, ठीक है। मैं यही बोलूँगी कि आपने क्या करना है। देखो, सबसे पहले बायो है, बायो में ना पूरे पूरे चैप्टर्स मत पढ़ो, बायो में सिर्फ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बुलेट पॉइंट्स हैं, गोल्डन पॉइंट्स हैं, उन पे ध्यान दो, ठीक है। हाँ, अगर कोई चैप्टर ऐसा है आपको लगता है थोड़ा सा अभी टाइम देने की और ज़रूरत है, मैं कर जाऊंगी इसमें अच्छा, तो करो, बाकी ज़्यादा टाइम मत दो, ठीक है। बायो में ऐसा ही करो, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उनको पढ़ो। अब बायो के डायग्राम्स को मैं पहले भी बोल चुकी हूँ, अभी भी बोल रही हूँ, अच्छे से डायग्राम्स को देखो, रोज़ सिर्फ एक बार उनको देख लो, उनकी लेबलिंग देख लो, क्वेश्चंस आते हैं डायग्राम से, ठीक है। बात करें केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में जो नेम रिएक्शंस हैं उनको प्लीज़ अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि रिएक्शन से बहुत क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो रिएक्शंस को अच्छे से पढ़ो, रिएक्शंस को देखो। और केमिस्ट्री में ना ज़्यादा नहीं, बस इतना भी कर लोगे, थोड़े जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं आपके केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ ये सब है, इनसे भी थोड़ा ध्यान दे लेना, यहाँ से भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है। अब बात करें फिजिक्स की, तो फिजिक्स में जो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको करने की कोशिश करना, लेकिन फिजिक्स अगर आपकी अच्छी नहीं है तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट फिजिक्स पे मत करना, ठीक है। रिवीजन हो गया, रिवीजन कम से कम 5 से 6 घंटे ज़रूर करना, ठीक है, कम से कम 5 घंटे तो कर ही लेना डेली का रिवीजन। अब देखो नेक्स्ट बात आती है क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चंस में ये नहीं बोलूँगी कि अब आप सिर्फ रिवाइज 2 घंटे करो और क्वेश्चन पूरा पूरा दिन करो, नहीं।
आप रिवाइज ज़्यादा करो, क्वेश्चंस कम करो। क्यों? क्योंकि हमने पूरा पिछला जो लास्ट मंथ था मैंने आपको बोला था कि क्वेश्चंस करो, क्वेश्चंस करो, क्वेश्चंस करो। आपने PYQs करे हैं, आपने जो आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस थे वो करे हैं, तो आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो चुके हैं, ठीक है। अब आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अपने दिमाग से काम लेना है। देखो क्वेश्चंस में क्या है, जो पहले आपने लास्ट मंथ पूरा सिलेबस कवर करा था, अपनी थ्योरी कवर करी थी, क्वेश्चंस करे थे, उन क्वेश्चंस में मैंने बोला था कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपको नहीं आएंगे, आपसे नहीं होंगे, सिंपली गोला करना, आगे बढ़ जाना, ठीक है। अब मैं बताऊंगी उसका सोल्यूशन। मैंने ऐसा क्यों बोला था, क्योंकि जो क्वेश्चंस आपने गोला कर दिए थे, आगे बढ़ गए थे, अब जो नेक्स्ट रिवीजन कर रहे हो ना, उसमें आपने फिर से सारे क्वेश्चंस नहीं करने हैं। मैं नहीं बोलूँगी फिर से करो, क्योंकि जो क्वेश्चन आपको पहली बार में आ गया था वो इस बार भी आ जाएगा, वो नेक्स्ट टाइम भी आ जाएगा, पेपर में भी आपको आराम से कर लोगे। क्वेश्चन उन पे ध्यान देना है जहाँ आपने गोला करा था, ठीक है। अब नेक्स्ट बार जब रिवाइज कर रहे हो नेक्स्ट फ्रेश मंथ से, तो जो गोला कर रहे थे क्वेश्चन सिर्फ उनको करो, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपसे अब आसानी से हो जाएंगे क्योंकि आपने चैप्टर्स अच्छे से पढ़ लिए हैं। लेकिन फिर भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जो आपसे नहीं होंगे, तो वहाँ पे सोचने वाली बात आएगी कि आपसे वो क्वेश्चन क्यों नहीं हो रहा है किसी भी सब्जेक्ट का, कि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है, आप या सिली मिस्टेक कर रहे हो, आप रीडिंग करने में गलती कर रहे हो क्वेश्चन में, आप क्वेश्चन की पूरी लैंग्वेज अच्छे से नहीं पढ़ रहे हो कि वो आपसे क्या पूछ रहा है, वहाँ not, accept जैसे टर्म्स होते हैं वो आप अच्छे से नहीं पढ़ रहे हो, क्या हो रहा है, ठीक है। वहाँ देखो, अगर आप रीडिंग में ध्यान नहीं दे रहे हो, सिली मिस्टेक कर रहे हो, तो सिली मिस्टेक्स को कंट्रोल करो। और अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो उस पर्टिकुलर टॉपिक को जाओ और जा कर के थोड़ा अच्छे से फिर से पढ़ लो। कोई वीडियो देखनी है तो वो देख के पढ़ लो, खुद के नोट्स हैं तो खुद के नोट्स को रिवाइज कर लो, ठीक है। तो यहाँ ये फ़ायदा हो गया कि double revision, double question practice आपकी हो रही है, ठीक है। तो क्वेश्चंस बस ऐसे ही प्रैक्टिस करने हैं, हमने जो गोला कर रहे थे अब हम सिर्फ वही क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अब बात आती है मॉक टेस्ट की। तो देखो अब टाइम कम है, थोड़ा हमें ना ऐसा करना है कि हमें खुद को फील कराना है एग्ज़ाम वाला इन्वायरमेंट, ठीक है। वो 3 घंटे का टाइम और टाइमर चल रहा होगा टक टक टक, आपको जो है वो वाला फील लेना है। तो मैंने आपके लिए कुछ 2 फ्री की वेबसाइट्स देखी हैं जहाँ पे आप मॉक टेस्ट दे सकते हो। अगर कोई परचेज़ कर सकता है कोई टेस्ट सीरीज़ तो वेल एंड गुड, लेकिन इतना पैसे क्यों वेस्ट करने हैं। तो आप 2 फ्री की वेबसाइट्स हैं। नंबर 1 आपकी आती है कॉलेज दुनिया, इस पे आपके कुछ 4 to 5 free mock test हैं सब्जेक्ट वाइज, वहाँ आप जा कर के दे सकते हो, अटेम्प्ट कर सकते हो। और नेक्स्ट आपकी आती है नोटोपीडिया, ठीक है। ये 2 वेबसाइट्स हैं जो मुझे अच्छी लगी, जहाँ पे आप फ्री में मॉक टेस्ट दे सकते हो, टाइम सेट होगा, अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो, ठीक है, कि कितने क्वेश्चंस आप सही कर रहे हो, कितने आपके गलत जा रहे हैं। तो ये 2 वेबसाइट्स हैं, इन 2 को नाम लिख लेना और जाकर के मॉक टेस्ट को प्रिपेयर कर लेना, ठीक है, अच्छे से अटेम्प्ट करना। इतना हो गया।
अब बात आती है स्कोरिंग सब्जेक्ट्स की। तो देखो मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि कम टाइम देना, एक आध घंटा दो, लेकिन अब मैं बोलूँगी स्कोरिंग सब्जेक्ट जो आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड और इंग्लिश है उसको ज़्यादा टाइम दो। क्यों? क्योंकि अब जो है वहाँ से 40 मार्क्स का आएगा टोटल, ठीक है, तो उसको थोड़ा ज़्यादा टाइम दो। वहाँ पे आप नर्सिंग एप्टीट्यूड के मैं लेक्चर्स ले रही हूँ, उनको अच्छे से पढ़ो, और यूट्यूब पे बहुत सारा कंटेंट है नर्सिंग एप्टीट्यूड के लिए, वो जा कर के देख सकते हो। लेकिन एक चीज़ याद रखना, कंटेंट देखने से पहले ये ध्यान रखना कि वो कंटेंट आपके लिए क्वालिटी भी है उसमें, क्या वो कंटेंट इतना अच्छा है कि आपको एग्ज़ाम क्रैक करा सकता है। ऐसे बहुत सारा कंटेंट है तो बहुत सारा कंज्यूम नहीं करना है, जो बेस्ट लगे आपको, जो आपको अच्छा लगे, सिर्फ उसी को कंज्यूम करना है, ठीक है। इंग्लिश है, इंग्लिश में आपके जो नाउन है, प्रोनाउन है, एडवर्ब है, वर्ब है, पार्ट्स ऑफ स्पीच है, आपके एंटोनियम है, सिनोनियम्स हैं, आपके करेक्ट स्पेल वर्ड्स हैं, इतने को भी आप कर लेते हो तो आपकी इंग्लिश अच्छी खासी प्रिपेयर हो जाएगी इन 15 दिनों के अंदर और आप बहुत अच्छा स्कोर कर जाओगे। तो अब नर्सिंग एप्टीट्यूड और इंग्लिश को अलग से टाइम देना है, कम से कम 3 घंटे दो, तो 5 घंटे वो हो गए, 3 घंटे ये कितना हो गया, 8 घंटे हो गए आपके, ठीक है टोटल। बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे 1-2 घंटे तो 10 घंटे हो जाएंगे। मानती हूँ टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन अब आपका जो 15 दिन बचे हैं इसमें अपना बेस्ट दे दो, उसके बाद जितने मज़े करने हैं आराम से कर लेना, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट आता है गुड स्लीप। अब बात आती है आपकी गुड स्लीप की। तो मैं गुड स्लीप क्यों बोल रही हूँ? क्योंकि आपको कम से कम 6 से 7 घंटे की नींद डेली लेनी है। अच्छे से पूरी नींद लो, अपनी अच्छी डाइट लो और 10 से 15 मिनट डेली कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ ज़रूर करना जो आपके लिए आपको एंजॉयमेंट हो, आपका सोर्स ऑफ एंजॉयमेंट हो, ठीक है, ताकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी आप पे ना हो जाए। बाकी आपके लिए वीडियो अच्छी रहे, आपकी स्ट्रेटजी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो, आपका एक्चुअल रिजल्ट जो आपका रिजल्ट आएगा उसके बाद अगर इस वीडियो के थ्रू आपकी कोई थोड़ी सी भी हेल्प हो पाई है तो मुझे प्लीज़ ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे। मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपकी थोड़ी सी भी हेल्प कर पाई। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। तो thanks and have a nice day.